हेलो, नमस्कार दोस्तों। तो आपके लिए बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से बड़ी वैकेंसी निकलकर सामने आई है, जिसमें कुल एक हज़ार नौ सौ सत्तावन पद जारी किए गए हैं। अब तक की बिहार की सबसे बड़ी वैकेंसी है ये। अभी तक इसमें पिछले सालों के मुताबिक अगर हम देखें तो इसमें 400, 500, 600 पद जारी किए गए थे, मगर इस बार सबसे ज़्यादा पदों पर ये वैकेंसी निकलकर सामने आई है एक हज़ार नौ सौ सत्तावन, जिसमें आप देख सकते हैं बिहार प्रशासनिक सेवा में 200 पद जारी किए गए हैं, बिहार पुलिस सेवा में 136, बिहार वित्त सेवा में एक सौ अट्ठासठ और भी कई पदों के लिए एक सौ चौहत्तर पद जारी किए गए हैं। बिहार ग्रामीण विकास सेवा में तीन सौ तिरानवे, बिहार राजस्व सेवा में दो सौ सतासी, बिहार आपूर्ति सेवा में दो सौ तैंतीस, जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग में 125 पद जारी किए गए हैं। अल्पसंख्यक कल्याण में कुल 28 पद जारी किए गए हैं। कुल यहाँ पर एक हज़ार नौ सौ सत्तावन पद जारी किए गए हैं। इसकी नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। सत्तरवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा जारी की गई है बिहार सरकार की तरफ से। बिहार वाल बिहार गवर्नमेंट जॉब के लिए सबसे बड़ी वैकेंसी ये निकलकर सामने आई है, जिस जिसके फॉर्म 28 सितंबर से भरे जाएंगे और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 18 अक्टूबर होगी। जितने भी स्टूडेंट को बिहार गवर्नमेंट जॉब की का इंतज़ार था वो स्टूडेंट इस फॉर्म को भर सकते हैं। अट्ठाईस अट्ठाईस तारीख से आवेदन शुरू हो जाएंगे और 18 अक्टूबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। आप देख सकते हैं, आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर फॉर्म फिल कर सकते हैं। जो इसकी जॉब कैटेगरी रहने वाली है वो बिहार गवर्नमेंट जॉब रहेगी। टाइम आपकी जॉब की टाइमिंग रहेगी। जॉब लोकेशन आपकी बिहार में रहेगी। जो आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है वो इसमें बैचलर डिग्री है, आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। एज लिमिट आपकी 20 से सैंतीस साल के बीच में रहने वाली है। आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा prelims exam, main exam and then interview. जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस होगी वो जनरल ओबीसी वालों के लिए छः सौ रुपये रहने वाली है, एससी एसटी फीमेल वालों के लिए डेढ़ सौ रुपये फ़ीस रहने वाली है। मैंने आपको बताया अट्ठाईस तारीख से फॉर्म भरे जाएंगे अट्ठारह अक्टूबर तक। आप अपने जॉब की तैयारी शुरू कर दीजिए। अगर आपको बीपीएससी में जॉब चाहिए, पहले आपका प्रीलिम्स होगा, फिर उसके बाद आपका मेन एग्ज़ाम होगा, then आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन किया जाएगा। धन्यवाद।